जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो Question Session Program YouTube में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज Topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है। इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे, वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है, तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पांच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है, तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, then उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप Question Session Program में यहाँ देख सकते हैं, Question Session Program के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे, then आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा, और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है। जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं। परीक्षा का दौर चल रहा है, निरंतर बरकरार निरंतरता बरकरार रखिए और साथ में जो है उसे एक युद्ध स्तर पर लेकर जाइए, क्योंकि हमारा जो उद्देश्य है वो सिर्फ और सिर्फ क्या है, आपका एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस पाना, ठीक है। तो आइए ज़्यादा समय ना लेते हुए आज के सुविचार कुछ इस प्रकार से देखें, then उसके बाद टॉपिक में आएंगे। ओके, तो यहाँ देख सकते हैं आप, सम्राट अशोक द्वारा जो है इसे लिखा गया है या आपका कहा गया है, कुछ इस प्रकार से समझ सकते हैं कोई कि कोई भी समाज समृद्ध नहीं हो सकता कोई भी साम्राज्य समृद्ध नहीं हो सकता। कब? अगर इसका लक्ष्य केवल चीज़ों को आसान बनाना हो। आप प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से अगर इसे देखें तो प्रतियोगी परीक्षाओं की जब आप निरंतरता बनाते हैं तो बहुत सारे अप एंड डाउन्स आपको देखने को शामिल मतलब सामने दिखते हैं। तो याद रखिएगा, उन अवहेलनाओं से, उन परिस्थितियों से हट के, थोड़ा सा उससे बच के और साथ में उसको एक्सेप्ट करते हुए जो है अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखिए और साथ में उसे एक युद्ध स्तर पर लेके जाइए, ठीक है। तो उसके साथ यहाँ क्या कहते हैं कि इसके बजाय लोगों को मजबूत बनाना चाहिए। इसके साथ हमारा जो समाज है कौन सा है, शिक्षा का समाज है, हमारा स्टूडेंट का समाज है, हमारा जो समाज किस प्रकार का है, छात्रों का समाज है। तो याद रखिएगा उसे मजबूत बनाना ही हमारा सबसे बड़ा उद्देश्य होना चाहिए। मतलब मेरे कहने का तात्पर्य यह है कि अगर कोई भी चीज़ें अगर एग्ज़ाम ओरिएंटेड उपयोगी है तो आप जब ग्रुप डिस्कशन में बैठते हैं तो अपने साथ में अपने साथियों को भी उसको उसे डिस्ट्रीब्यूट करें, ताकि जो है उसका भी स्किल डेवलप होगा और साथ में चर्चा में सारी तैयारी आपकी होते रहेगी, ठीक है। ये उद्देश्य रखना चाहिए कि अगर सब मजबूत होंगे तो हम भी साथ में मजबूत होंगे, ठीक है। इसी के साथ याद रखिएगा जो लास्ट में प्रश्न पूछा जाता है उसका उत्तर ज़रूर दें। बहुत सारे छात्र इसको फॉलो कर रहे हैं, बहुत देख रहे हैं, मैं उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहूँगा उनको और बहुत बहुत धन्यवाद भी देना चाहूँगा कि वो उन्हें फॉलो कर रहे हैं और देख रहे हैं प्रॉपर। तो याद रखिएगा छात्रों कि लास्ट में जो प्रश्न पूछा जाता है उसका आंसर जरूर दें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो हमारा टॉपिक, भारत का इतिहास हमारा विषय है, है ना। समझना सबसे पहले प्रोग्राम को कि चल क्या रहा है। भारत का इतिहास हमारा विषय है, प्राचीन पोर्शन हम कवर कर रहे हैं। मगध साम्राज्य आज से प्रारंभ होने वाला है, हर्यक वंश जिसका आज का टॉपिक है, ठीक है। मगध साम्राज्य में हर्यक वंश के बारे में आज पढ़ेंगे, लेकिन सॉरी इससे पहले हमें याद रखना है कि हमें ये जानने से पहले कि ये हर्यक वंश मगध साम्राज्य आया कहाँ से, तो छात्रों हमें हमने इससे पहले जैन और बौद्ध धर्म के बारे में चर्चा की और उसके प्रश्न किए। तो उस वो जब चल रहा था, वो जब समकालीन थे एक दूसरे के, महावीर स्वामी और आपके गौतम बुद्ध कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं समकालीन रहे हैं, तो आपका उस समय याद रखना है कि मगध साम्राज्य और बहुत सारे साम्राज्य अस्तित्व में थे, जिसकी जानकारी बौद्ध धर्म अंगुत्तर निकाय से पता चलता है और आपका जैन धर्म के ग्रंथ भगवती सूत्र से इसकी जानकारी प्राप्त होती है हमें, ठीक है। तो इससे हम किस प्रकार से समझ सकते हैं, आइए देखें आसानी से कि ये दिखाई दे रहा है आपको मगध साम्राज्य का नक्शा। प्रश्न जो है हमेशा यहाँ से कैसे पूछे जाते हैं वो सबसे पहले मालूम होना चाहिए। अब कैसे मालूम होना चाहिए, याद रखिएगा 16 महाजनपद या षोडश महाजनपद की जानकारी ग्रंथिक रूप से अगर प्रश्न पूछ देता है तो बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय से इससे जानकारी मिलती है और भगवती सूत्र जो कि जैन ग्रंथ है उससे इसकी जानकारी प्राप्त होती है, ठीक है। अब याद रखिएगा छात्रों, जो ये ग्रंथ है उसमें इन्हें जो है आपका राज्य मतलब जो आपका महाजनपद है उनकी और उनकी राजधानी के बारे में जानकारी मिलती है, जिससे कि आपका एक कॉलम बना के दे देगा और राजधानी को एक दूसरे से मिलाओ। तो ये सारी राजधानी हमें याद होना चाहिए, ठीक है। यहाँ दिखेगा आपको कुरु, कुरु की राजधानी इंद्रप्रस्थ रही है, वर्तमान में इसे दिल्ली कहा जाता है, नई दिल्ली कहा जाता है। तो ठीक है, तो इस प्रकार से याद रख सकते हैं। फिर यहाँ कौशल मिलेगा, कौशल की राजधानी श्रावस्ती, पंचाल की राजधानी आपका <clears throat> अक्षत्री, मल्ल की राजधानी कुशीनगर। इस प्रकार से इसे मैपिंग करके सारी चीज़ों को याद करिए। मैं मैपिंग में हमेशा बल इसलिए देता हूं कि समय ज़रूर लगता है उसमें, लेकिन आपको सारी चीज़ें विजुलाइज होती है, दिमाग में सेट होती है। तो इसका मैप आप बनाएं, देन उसके बाद आप इसे याद भी करें, ताकि आपसे इस पोर्शन से अगर प्रश्न पूछता है तो कभी ना छूटे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये इसे स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं जो बच्चे अच्छी तरह से ले सकते हैं, ठीक है। इसे और आसान बना देता हूँ, नीचे की चीज़ें नहीं दिखाई दे रही होगी तो ठीक है। ये इस प्रकार से इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप और सारी चीज़ों को मेंशन करिए और आपका याद करते जाइए। मैप ओरिएंटेड मैप का सहारा लेना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अभी इसमें से बहुत सारे राजवंश ऐसे देखेंगे जिसमें हम क्या करेंगे, किसकी चर्चा करेंगे, राजवंशों की भी चर्चा करेंगे, लेकिन सभी को पढ़ना अनिवार्य नहीं। दरअसल बात ऐसी है कि 16 महाजनपद की चर्चा चर्चा मिलती है बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र जो है आपका जैन ग्रंथ से, लेकिन याद रखिएगा मेन अगर पढ़ना है तो हमें क्या पढ़ना है, मगध साम्राज्य जो कि यहाँ दिखाई दे रहा है, जिसकी राजधानी राजगृह है, ठीक है। इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना या इस प्रकार के तथ्य हमें दिमाग में बैठालना, दिमाग में सबसे पहले पिक्चर सेट होना चाहिए ताकि पेपर हॉल का प्रेशर हमारा कम हो सके, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला है, यहाँ देख रहे हैं मगध साम्राज्य। मगध साम्राज्य के अगर संस्थापक किसे कहा जाए तो आपका बिंबिसार है, जो कि हर्यक वंश के प्रथम राजा रहे हैं, ठीक है। तो हर्यक वंश के बारे में पढ़ेंगे, देन उसके बाद शिशुनाग वंश के बारे में अलग अलग videos आते जाएंगी, नंद वंश होगा, फिर उसके बाद मौर्य वंश। मौर्य वंश को जो है दो पार्ट में विभाजित विभाजित किया गया है। इसमें जो है सम्राट अशोक के बारे में अलग चर्चा की जाएगी और उससे पहले जो है आपका chandragupta maurya के बारे में अलग चर्चा की जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ दिखाई दे रहा है आपको आज का टॉपिक जो है आपका हर्यक वंश है। किससे है आपका? हर्यक वंश। तो हर्यक वंश में हमें क्या याद रखना है, हर्यक वंश में सबसे पहले याद रखना है कि जो आपके बिंबिसार हैं जिन्होंने इसकी संस्था स्थापना की, उनकी नीतियों के बारे में पढ़ना है। गौतम बुद्ध के ये समकालीन रहे हैं, तो इस प्रकार के इन तथ्यों को जो है समझना है। अजातशत्रु के बारे में समझना है, उदयन के बारे में समझना है, फिर नागदशक के बारे में जानना है कि इसकी हत्या <coughs> किसने की और इसके बाद जो है आपका शिशुनाग वंश कैसे आया, ठीक है, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें देखना है। याद रखिएगा छात्रों, हर्यक वंश को पितृहंता वंश भी कहा जाता है, ठीक है। सबसे पहले मैं बोलता हूँ एक कहानी सेट करना है दिमाग में, और कहानी किस प्रकार से सेट करना है आराम से समझते हैं, ठीक है। उससे पहले थोड़ा पानी पी लेता हूँ मैं।
ठीक है, देखिए कहानी सेट करने से पहले याद रखना है कि मगध साम्राज्य जो है भारत में एक ऐसा साम्राज्य अस्तित्व में आया जो कि अपनी साम्राज्य व्यवस्था और सारी चीज़ों से परिपूर्ण था और उसके पास खुद की अपनी एक सेना थी। और जिसके पास खुद की एक अपनी एक सेना रहती है, और सेना से तात्पर्य ऐसे है सभी राजवंश की अपनी अपनी सेना रही है, लेकिन याद रखिए रखिएगा कि सबसे ज़्यादा शक्तिशाली सेना जो रही है किसकी रही है, मगध साम्राज्य की। इसकी स्थापना किसने की, इसके संस्थापक के रूप में माना जाता है आपका बिंबिसार को। और बिंबिसार के बारे में आइए आसानी से समझते हैं कुछ इस प्रकार से। यहाँ देखिए बिंबिसार जो है मगध साम्राज्य के संस्थापक रहे हैं और इन्हें श्रेणिक कहा गया है, श्रेणिक के नाम से संबोधित किया जाता है। अजातशत्रु को कुणिक के नाम से संबोधित किया जाता है, आगे मैं पढ़ेंगे उसे। तो याद रखिएगा इन्हें क्या नाम से संबोधित किया गया, श्रेणिक के नाम से संबोधित किया। और इन्होंने अपनी राजधानी गिरिब्रज को बनाई। गिरिब्रज मतलब कि आपका वर्तमान में राजगृह, ठीक है, आपका बिहार वाला क्षेत्र, ठीक है। तो बौद्ध धर्म का इन्होंने क्या किया प्रतिपादन, मतलब इन्होंने बौद्ध धर्म में जो है शामिल थे, बौद्ध धर्म का इन्होंने आपका अपनाया और इसी में जो चलते थे ये। और विशेष इसमें याद रखना है इसने साम्राज्य की स्थापना के लिए तीन नीति अपनाई जो कि कुछ इस प्रकार से है, युद्ध, विवाह और मैत्री। चंपा वाला क्षेत्र जो है इन्होंने जो है आपका युद्ध के द्वारा जीता, विवाह की नीति भी अपनाई, बहुत सारी इनकी पत्नियां थी। और आपका मैत्री से समझना है कि इनका जो है इनके शासनकाल में जब मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र में, आइए नक्शे में इसे आराम से समझते हैं, कंफ्यूज ना होए करके एक बार नक्शे का उपयोग करते हैं। ये दिखाई दे रहा है आपको अवंती वाला क्षेत्र। अवंती की राजधानी क्या है, उज्जैनी। अवंती के राजा थे आपके चंड प्रद्योत। चंड प्रद्योत की मदद की इन्होंने इस प्रकार से कि जब वो बीमार हो गए तो इनके एक दरबारी थे जो कि आयुर्वेद विज्ञान में बहुत ही कुख्यात थे, जिनका नाम था जीवक। जीवक को जो है इन्होंने मगध से, ये वाला एरिया मगध है, यहाँ से इनके पास भेजा और इनका इलाज कराया, जिससे कि चंड प्रद्योत बहुत ही प्रसन्न हुए और मगध की अधीनता स्वीकार कर ली। तो मतलब ये इतना क्षेत्र जो है किसका हो गया आपका, बिंबिसार का, ठीक है। तो साम्राज्य व्यवस्था के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। लेकिन धीरे धीरे समय बीतता गया और यहाँ याद रखना है, आइए वापस पेज की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सारे जो फैक्ट्स हैं उन्हें याद रखना है। यहाँ दिख रहा है आपको जीवक और गौतम बुद्ध इनके मित्र थे। आगे बढ़ते हैं। इनकी पत्नी जो है इस प्रकार थी, वैवाहिक नीति द्वारा इतनी पत्नियां बनाए थे। याद रखिएगा कि साम्राज्य विस्तार में ये इतने मतलब मगन हो गए कि इनके पुत्र अजातशत्रु ने इनकी हत्या कर दी। इसीलिए जो है आपका मगध साम्राज्य के हर्यक वंश को क्या कहा जाता है, आपका पितृहंता वंश कहा जाता है। तो ये डिटेलिंग कुछ इस प्रकार से है। युद्ध द्वारा अंग एवं चंपा मैंने बताया, उसको अपने अधीन किया, ठीक है। और ये आपका चंड प्रद्योत को जो है इलाज के लिए जीवक भेजा था, उसके द्वारा जो है अवंती को इसने अपना लिया। उसके बाद है महात्मा बुद्ध के मित्र एवं संरक्षक थे। कुशल प्रशासन में सर्वप्रथम सबसे पहले इन्हीं का नाम आता है मगध साम्राज्य में। इनका प्रशासन जो था एकदम कुशल था। देन उसके बाद याद रखना है एक बाग, एक बगीचा और एक क्षेत्र जो है उद्यान कहा जाएगा, जिसे बेलूवन नामक उद्यान जो है किसने दिया था आपको, गौतम बुद्ध को गिफ्ट, आपका बिंबिसार ने। इसी के साथ अगले राजा आते हैं आपके अजातशत्रु। यहाँ दिखाई दे रहे हैं अजातशत्रु। अजातशत्रु को कुणिक के नाम से जाना जाता है और इसने जो है अब क्या हुआ देखो, प्रशासन जो है बिंबिसार जी जो है वो बहुत अच्छी तरह से कर रहे थे, ठीक है, लेकिन मैंने कहा कि मग्न हो गए। मग्न होने से इनके उन्होंने अपने पुत्र का एहसास नहीं किया। इस प्रकार के तथ्य याद रख सकते हैं। और एंड ऑफ द डे ये हुआ कि अजातशत्रु ने अपने पिता की हत्या कर दी और पिता की हत्या करने के पश्चात जो है शासन अपनाया और इसने अपनी राजधानी बनाई राजगृह, जो कि बिहार में है, ठीक है। गरीब रज याद रखना है किससे, क्वेश्चन सीधा सीधा पूछता है कि किसकी राजधानी गरीब रज है, किसकी राजधानी आपका राजगृह है, दोनों एक ही है, लेकिन याद रखिएगा इसे इस प्रकार से अपन क्या कर सकते हैं, स्पेसिफाई कर सकते हैं, अलग अलग बांट सकते हैं। बौद्ध धर्म थे, साम्राज्यवादी था, पिता की हत्या कर दी। पिता की हत्या करने के बाद ये युद्ध में इतने माहिर थे, इसने दो प्रकार के जो है आपके हथियार बनाए, रथ मूसल और एक महाशिला कंटक के नाम से एक दो हथियार बनाए, जो कि बहुत ही कुख्यात हुआ, बहुत ही प्रसिद्ध हुआ। और इन्होंने युद्ध से बहुत सारे क्षेत्र जिसे जीते, जैसे कि हम समझ सकते हैं कि उत्कर्ष इनका बहुत अच्छा था। मतलब अगर कहा जाए कि प्रतापी उत्कर्ष किसका रहा है तो इनका रहा है, साम्राज्य विस्तारिक उत्कर्ष किसका रहा है आपका बिंबिसार का। उसके बाद है आठवें वर्ष में जो है गौतम बुद्ध की मृत्यु हो गई और मैंने बताया था चौथी प्रथम बौद्ध संगीति जो कि राजगृह में संपन्न हुई, उसकी अध्यक्षता महाकश्यप ने की थी। और आपका सुत्त पीटक और विनय पीटक, क्या बताया था मैंने, अगर नहीं बताया था तो याद रख लीजिएगा, सुत्त पीटक और विनय पीटक की जो है आपकी रचना हुई प्रथम बौद्ध संगीति के समय में, तो इनके ही समय में वो वो जो बना था, ठीक है। याद रखिएगा जो आपका प्रथम बौद्ध संगीति से डेट पूछता है तो 483 ईसा पूर्व जो है आपका इससे सीधा सीधा प्रश्न पूछता है। उसके बाद मैंने बताया कि रथ मूसल और महाशिला कंटक का प्रयोग किया इन्होंने, ठीक है। काशी और वज्जी, देखो यहाँ नक्शे में दिखाता हूँ, ठीक है। अगर देखें तो काशी और वज्जी, ठीक है, वज्जी दिखाई देगा, ये आपका वैशाली थी राजधानी, और काशी वाला क्षेत्र यहीं कहीं पर होगा, तो उसमें जो है ये रहा आपका वाराणसी काशी, जिसमें आपका उसने विजय प्राप्त की। तो साम्राज्य विस्तार हो गया। पहले क्या हुआ, पिता ने जो क्या किया आपका, इसे एक बार मिटाल देते हैं, ठीक, आपका अवंती वाला क्षेत्र को अपनाया, ये हो गया मगध साम्राज्य के अंतर्गत। फिर उसके बाद काशी कहाँ गया, अंग और चंपा भी हो गया, अंग हो गया, फिर उसके बाद चंपा कहाँ है भाई, ठीक है, इसी की राजधानी चंपा है, ठीक है, वज्जी हो गया इन्हीं का, फिर उसके बाद काशी हो गया। तो ये जो है आपका क्षेत्र देखो मगध का विस्तार कैसे होते जा रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार का ये भी क्षेत्र कहीं ना कहीं जो है आपका अवंती के क्षेत्र में आता रहा होगा, ठीक है। तो ये जो है क्षेत्र विस्तार इस प्रकार से होने लगा। सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड सारी चीज़ें समझना है, स्मार्ट वे पे चलना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला आता है हमारा कहाँ गए भाई? ये रहे अजातशत्रु। अजातशत्रु के ये सारी चीज़ें। अगला आता है हमारा उदयन। उदयन के बारे में जानना है कि इसने जो है अपने पिता की फिर से हत्या कर दी और आपका शासन में प्रशासन करने लगे और आपका पाटलिपुत्र पटना को की को इसने अपनी राजधानी बनाई। पाटलिपुत्र राजगिरी से कहाँ गई अब राजधानी? पाटलिपुत्र। ठीक है, तो इस प्रकार से इसमें याद रखना है। देन उसके बाद यहाँ याद रखना है कि अंतिम शासक नागदशक हुआ। याद रखिएगा जब भी हम पढ़ेंगे इतिहास के बारे में और जब अंतिम शासक आएगा तो याद रखिएगा अंतिम शासन कोई भी प्रभावशाली नहीं रहेगा। ठीक है, अब इसकी हत्या किसने कर दी? शिशुनाग ने कर दी। और शिशुनाग ने इसकी हत्या करने के पश्चात शिशुनाग वंश की स्थापना की और जो है आपका शिशुनाग वंश जो है सामने आया। तो इतना जो है मगध साम्राज्य से हमें याद रखना है। अब करते हैं हम क्वेश्चन। आइए, ये रहा हमारा आज का प्रश्न सत्र। अब प्रश्न सत्र को किस प्रकार से करना है आइए देखते हैं। ठीक, तो मगध की राजधानी कौन सी थी? याद रखिएगा मगध की राजधानी सीधा सीधा दिखाई दे रहा प्रतिष्ठान, वैशाली, चंपा या गरीब रज। तो याद रखिएगा गरीब रज जो है आपका किसकी राजधानी रही है? आपका मगध की राजधानी रही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसी प्रकार प्रश्न क्रमांक दो है हमारा, छठी शताब्दी ईसा पूर्व के 16 महाजनपदों के विषय में निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ में सूचना मिलती है? मैंने पहले बताया कि बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय और आपका जैन ग्रंथ सॉरी आपका भगवती सूत्र, सॉरी भगवती सूत्र में पता चलता है कि 16 महाजनपद की जानकारी हमें मिलती है। ठीक, ठीक है, कई बार क्या होता है दिमाग में कई चीज़ें रहती हैं लेकिन आ नहीं पाती है। ठीक है, तो वही चीज़ें हैं, बार बार आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपको तुरंत जो है आपका पिंच हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो याद रखिएगा अंगुत्तर निकाय, अगर जैन ग्रंथ को पूछता तो क्या बोला था मैं, आपका भगवती सूत्र। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आइए अगला प्रश्न है, पाटलिपुत्र के संस्थापक थे। याद रखिएगा पाटलिपुत्र के संस्थापक, इससे पहले मैंने डिटेलिंग में बताया कि पाटलिपुत्र के संस्थापक उदयन थे, तो उदयन इसका आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आइए अगला है कि प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? ओके, ठीक है, देखिए चौथी शताब्दी, छठवीं शताब्दी, दूसरी शताब्दी या पहली शताब्दी। याद रखिएगा छठवीं शताब्दी में आपका प्रथम सॉरी आपका मगध साम्राज्य का उत्कर्ष हुआ था। इससे सीधा सीधा प्रश्न इस प्रकार से पूछता है। आगे बढ़ते आइए, निम्नलिखित में से कौन सा एक ईसा पूर्व छठी शताब्दी में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य था? तुरंत आंसर लगाइए, सीधा सीधा आंसर है आपका मगध। मैंने बताया कि प्रथ आपका सबसे शक्तिशाली अगर साम्राज्य कोई सा रहा है तो कौन सा रहा है? मगध साम्राज्य रहा है। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है मगध की राजधानी का राजधानी कौन सी थी? फिर से दोहरा दिया गया है, क्षमा चाहूंगा ये वाला क्वेश्चन। गरीबरज इसकी राजधानी रही है मगध साम्राज्य की। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है निम्नलिखित में से कौन एक मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रही? ठीक है, देख लेते हैं, गरीबरज रही है, पाटलिपुत्र रही है उदयन के समय में, कौशाम्बी नहीं रही है, राजगिरी रही है। कौशाम्बी जो है आपकी राजधानी नहीं रही है। और कौशाम्बी किसकी राजधानी रही है? ये देखो, देखो मैप में सीधा सीधा, मैं बार बार बोलता हूँ विजुअलाइज करके पढ़ो। कहाँ गया भाई कौशाम्बी? वत्स की राजधानी कौशाम्बी रही। ठीक है, ठीक है, इस प्रकार से हमें याद रखना है सारी चीजें।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, किसने मगध साम्राज्य में वज्जी गणराज्य को हराकर आत्मसात किया? ठीक है, तो याद रखिएगा आपका वज्जी गणराज्य को आपका अजातशत्रु द्वारा हराकर अपने कब्जे में रखा। बताया युद्ध की नीति, सबसे ज्यादा युद्ध की नीति अगर किसी की रही है तो अजातशत्रु की रही है और आपका इसे ही कुणिक के नाम से जाना जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है, मगध के किस प्रारंभिक शासक ने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या की एवं स्वयं इस कारण अपने पुत्र द्वारा मारा गया? क्वेश्चन थोड़ा सा समझने लायक है, अगर सीक्वेंशियल अगर आप सारी चीज़ें देखे हैं और समझे हैं तो ये आपको समझ में आ जाएगा। पहले थे बिंबिसार, जिसकी हत्या अजातशत्रु ने की, और अजातशत्रु की हत्या जो है उदयन ने की, और उदयन जो है उनकी हत्या किसी ने की, क्योंकि उदयन जो थे समझदार थे, जो कि आपका नागदशक को आपका शासन प्रशासन दे दिया, बोले भैया तू संभाल। ठीक, इस प्रकार से याद रखना है। तो आपका कहाँ गए अजातशत्रु, तो अजातशत्रु जो थे अपने पिता की हत्या की और पिता के इसकी हत्या जो है इसके पुत्र आपका उदयन ने कर दी थी। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये अगला है, अब यहाँ जो है हमारा लास्ट क्वेश्चन है जो कि पिछली कक्षाओं में पूछा गया था, यहाँ दिखाई दे रहा है आपको, जैन धर्म के पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द यूज किया जाता है, तो कैवल्य का उपयोग किया जाता है। ठीक है, और कैवल्य की प्राप्ति कर लोगे तो आपका क्या कहलाओगे, आप जीन कहलाओगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये रहा आज आप लोगों का प्रश्न, अजातशत्रु के वंश का नाम। ठीक है, तो इस प्रकार से ये रहा आपका थोड़ा बेसिक लेवल, देन धीरे धीरे हम एडवांस होते जाएंगे। तो इतनी सारी चीज़ें आप लोगों को परीक्षा उपयोग के लिए याद रहना अनिवार्य है, और याद रखिएगा छात्रों, ये जो प्रश्न पूछा गया है इसका उत्तर देना अनिवार्य है। ठीक है, तो इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।